नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है हरी किसोर और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल की सोर टेक टॉक पर दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप SBI के कस्टूमर के अर्शे कैसे बात कर सकते हो और दोस्तो मैं आपको बात करके भी दिखाऊंगा तो वीडियो को लाश्ट तक देखते रहे और अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब कर लिजे और बेल आइकन को दबा दिजे ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो दोस्तों SBI के कस्टूमर के अर्श से बात करने के लिए सबसे पहले आपको डायल करना पड़ेगा 18 11 12 21 दोस्तों यह नंबर आपको डायल करना पड़ेगा यह नंबर ध्यान से देख लिजे और किसी भी स्पर्केंद्र में आपका स्वागत है आपकी पसंदीडा भाशा हिंदी है जारी रखने के लिए एक दबाएं और अपनी पासा को परिये ग्राहक COVID-19 के कारण समाने से अधिक पतिक्ष्या समय हो सकता है क्योंकि हम सीमित स्टाप के साथ कारे कर रहे हैं आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है दोस्तो आपको फिट से एक दबाएं पंजीकरित मोबाइल नमबर के माध्यम से अपने खाते में शेश राशी और अंतिम पांच लेंदेन के विवरण प्राप्ट करने के लिए एक दबाएं फोन बैंकिंग सेवाओं के माध्यम से खापा संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए दो दबाएं अन्य जानकारी के लिए नौ दबाएं तो दोस्तों आपको नौ दबाएं पैंकिंग दो नो No discounts or deal हम ज्राहक सेवा अधिकारी से संपर्थ करा रहे हैं ख्रिपया, hold कीजिए. ये call हमारे गुणवत्ता विभा के प्रशिक्षन के लिए record की जाएगी. अपनी गुप्त जानकारी जैसे की OTP, CVV, ATM PIN, PIN, username या password इस call पर email के द्वारा या SMS के द्वारा किसी के साथ ना बाटें. बैंक अधिकारियों के साथ भी नहीं. है कि मैं SBI Yono App से बहुत पहले account खोला था online लेकिन मैं branch में गया तो बोला कि full KYC नहीं हो पाएगा जो आप नया account फिर से खुलवा लिजे branch में. आपको SBI कस्टूमर केर से बात कर सकते हो तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करे चैनल को सस्क्राइब करे और वीडियो को दोस्तों के साथ सेयर करे मिलें गयागली वीडियो में तब तक के ल निवाद जैहिंद बाई बाई बाई